डीडी अकडेमी के तरफ से आप सभी का स्वालक है पिछले तीन दिन तक मैं बिमार रहा आप लोगों से बहुत सारे सवाल है कि सर आप वीडियो अपलोड क्यों नहीं कर रहे हो देखिए मैंने आज का जो सेशन शुरू किया हुआ है सिंप्ली करेंट एफेर्स के उपर कोई डेट नहीं है और एक सवाल या चिन्ने से कुश्चन मार्ग से सवाल वो सवाल था जब मैं बिस्तर पे सोकर मिने को एक बात मैं खुद से पूछ रहा था कि जो मैं करेंट एफेर्स करा रहा हूं जैसे हर कोई कराते है उसी में मैं बेहतर करने की कोशिश कर रहा था लेकिन ये क्या आपकी जो मकसद है उसमें संपूर रूप से खड़ा उतर पाएगा तो चलिए आज थोड़ा सा सवक्त मुझे दे दीजिए उन बातों को मैं चर्चा करना चाहूंगा जो आपके लिए निहायद जरूरी है और ये आज का करेंट एफेर्स का सेशन में उसी पर समर्पीत करना चाहता हूं पहला जो है दिखे के लिए हम बात करते हैं तो कितने चीज़ों को इसके अंदर में समाया होता है बैंकिंग की उपर खबर होते हैं बीमा के उपर खबर होते हैं जो बैंकिंग के एक्जाम देते हैं उनके लिए अवस्य हो जाता है अर्थ ब्यवस्था के उपर खबर होते हैं राज्ये के उपर खबर होते हैं राश्ट्रिय के उपर खबर होते हैं अंतराश्ट्रिय इंटरनेशनल होते हैं भा मतलब किसी के निधन होने से निउस होते हैं कोई व्यक्ति समाचार पत्र में समाचार में एकायक में उसे निउस होते हैं शिक्ष्ष संब्यलेंग पर सवाल पूछे सनोजी के विड्यान दोकी है उस पैंप्वुचे जाते हैं वातावरन के उपर सवाल पूचे जाते हैं एप्स और पोटल के उपर पुछे जाते हैं अधिग्रहन और विले अर्थात सब मिलाकर देखो 22 हेट्स होते हैं इसके अंतर में अंतरगत्त आपका संपूर्ट करेंट एफेर्स होता है मैं इस मुद्दे को क्यों उठा रहा हूं इस मुद्दे को उठाने का मेरा एक ही कारण है देखो करेंट एफेर्स को हम पहले दो भाग में बाग सकते हैं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है उसको समझ यह क्योंकि केवल वीडियो क्या या कुछ पीडियेप क्या हमारे परपस को पूड़ा कर सकता है एक दम जाननों नहीं है और अगर हम किसी परिछा मे त्यारी कर रहे हैं अगर मैत मेरी कमजोर है दूसरा मैं अगर सब्जिक कमजोर है और अगर मैं करन्ट एफेर्ट जो आज पांट से साल कहीं कहीं दस सवाल आ जाते हैं उसको एक अपनी ताकत बनाना चाहते हैं तो हमारे नजरिये को थोड़ा सा चेंज तो करना होगा इस सब्सक्राइब से आप भी इतिवाक रहते हैं तो देखो इसमें दो पोर्शन आते हैं स्टेटिक्स अब स्टेटिक्स का मतलब क्या है उस पर भी थोड़ी बाते कर लेंगे दूसरा होता है नियूस तो अगर मैं नियूस में भी बोलू तो इसमें भी दो एक पॉलिटिकल ह होता है जो सबको समझ में आता है एक देको ण्यूस के अंदर में कूछ टेक्निकल पार्ट रहते हैं कुछ बैंकिंग के मुंद्दे रहते हैं कुछ अर्त- amendment शब्दावली होते हैं जो सभ दावली अगर हम समझ दीजिए कि हूर्च के स्टूडेंट है तो हम टेक्निकल के सब्धावली समझ में नहीं आते हैं अगर हम इंजिनियर हैं तो इकोनमी के बैंकिंग के जो सब्धावली हैं वो टीक से समझ में नहीं आते हैं तो करेंट एफेर्स का मकसद यह है कि हमने जिस 22 हेट्स को मैंने बात किया भी इसके सारा चीज और इतनी विस्ट्रिट से हमें जानकारी होना चाहिए जिस जानकारी से हम हर मार्ट्स के लिए एक्जाम में लड़ सके मेरा आज कहने का तातपर्च क्योंकि कल से हम एक नए तर लेकिन जो मेरे साथ जुड़े हुए हैं मैं उनको बेस्ट देने की कोशिश करूँगा और भी कम से कम समय में कम से कम प्रहत्म से यह दोनों बात को मैं संपूर्ण रूप से मैं क्या करते हैं यह हो इसके लिए मैं कोशिश करूँगा ऐसा उनके साथ हो इसके लिए मैं ची मतलब 11-4-19 दीन हो गए हर दिन के अलग-अलग जैसे फस्ट में इंटरनेशनल लेवर डे, सेकेंड में वर्ल्ड ट्यूना डे, थर्ड में वर्ल्ड प्रेस फीडम दे, तो यह स्टैटिक्स के पार्ट है और यह एक ऐसी चीज है जो याद नहीं रहता है, आप भी समझते हो, उस वक्त अगर याद है तो हुआ, नहीं हुआ तो छोड़ना परता है, उसी तरह का विनर और अवार्ड की बात करते हो, खाली में महिने में इतने आपके अवार्ड जो काफी important है, जिसमें मैंने कभी उन चीजों को नहीं लिया हुआ है, जो छोटे मुटे हैं, सब इंटर तो हर महिने में 20 से 24 होते हैं और यह static part है, यह याद रखना मुश्किल होता है, तो फिर मैं फिर वही जगह से बोलना चाहता हूँ, यह static part से जो अगर क्योंकि है कि अगले में हैं, कल से मैं regular मेरी current efforts की video स्टार्ट होगी, साथ साथ में मैं उन points को भी discuss करूँगा, जो पीछ देखेंगे कि जो simple political news है, वो आपको याद रहेंगे, वो आप एक बार दो बार अगर देखेंगे, आपको याद रहेंगे, लेकिन economic banking टेक जिसम के अंदर में आपका जो है संख्या जुड़ा हुआ है, विशेश नाम जुड़े हैं, विशेश शब्दावली जुड़े हैं ये सभ्याद नहीं रहता है, तो हम क्यों ना वैसे सीखें, जो हमारा अभी हम current affairs की वक्ते रहें, उससे कम वक्ते हैं, लेकिन हमारी तयारी जो है, वो एक चीज़ की guarantee मुझे करें, कि हमें maximum marks मिलेगा, ये केवल शब्दों से बोल देने से नहीं होता है, मेरा भरोसा आपको देने से नहीं होता, बलकि उसके आगे चलना होता है, और इसके लिए चली में एक छोटे से example आपको मैं दिखाता हूँ, और वो example क्या है, वो example है कि चली में एक, जैसे मैं क्या बोलते हैं, इसके साथ साथ जो test, जो मैंने statistics बोला, अब statistics पार्ट का देखिए जैसे आपके 31 Ministers की बात करते हैं, अब देखिए Ministry of Environment, Forest और Climate ये सारे जो हैं, इनकी जब हम बाते कर रहे हैं, तो फिर हम इसको ऐसे कैसे आ गए हैं, देखिए जो है, इसको हम भूलते हैं, match the following, ये match करने के लिए हैं, और ये एक ही बार में आप जैसे यहां पे भई, Ministry of Environment, Forest, Climate ये हिंदी म में भी होगे, Ministry of Information, Broadcasting, कौन है, धर्मेंदर प्रदान है, प्यूज गोल है, प्रकास जाविद कर है, आपने दूसरा ड्रॉप डाउन दिया, फिर ये हुआ यहां पे आपने क्लिक किया, फिर यहां पे क्लिक किया, तो देख फिर आपने सब्मिट बटन दबाया, तो ये जो कि आपकी ये मोबाइल में रहता है, तो हर दी नगर पांच मीनार जब भी आप फ्री हैं, तो इस पूरे प्रकारन को है, पूरे जो करेंट एफेस को दो पार्ट में बाठ लेते हैं, एक पार्ट है, सपोस्थ आप NCRT की एक्जाम देने जाने हैं, अब NCRT की एक्जाम में six month controls के static part, कितने सम्मेलन हुए, अब January में, September में, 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 June में, July में, August में, September में, एक साथ, वह अगर खुछ देखोगे, तो वह सम्मेलने इस पर का candy, आप याद रह जाने इस मिरे को एक तरीका बता दो मैं जो बोल रहा हूं इस तरीके में आप देखोगे आप 300 का 300 आपको याद रहे जाएगा उसके बहुत जादा मगजबारी नहीं करना होगा हर जगह के मंत्रियों का नाम भैया जितने भी किताब छपे तो चाहे आप UPSC के एक्जाम दे रहे हो चा कि मैचिंग टाइप जो है वो बहुत जादा कारगर उपाय है आप खुद करोगे तो आप खुद समझ में आ जाए तो फिर क्या है करेंट एफेस में केवल पॉलिटिकल पार्ट केवल आपका वो पार्ट जिसके बारे में अभी मैंने चर्चा किया तो फिर से मैं एक बार इसको बताने कोशिश करूंगा यहां से देखते हुए कि हम केवल करेंट एफेस में इस पार्ट को और इस पार्ट को समझाते यह दोनों ही निज्व में हम कौवर करेंगे स्टेक्स पार्ट जो है यह स्टेक्स पार्ट को हम सीधे ले जाएंगे किस तरह से हम जैसे अभी जो हमने दिखाया है उस तरह से आपका यह मंत्वाइज नहीं होगा हर दिन रोत रहेगा यह आपके छे मैने आठ मैने के एक साथ होगा तो फिर क्या होगा कि आपकी त्यारी संपूर्ता होगा फिर मैं अपने बातों को दोड़ा देटा हूँ अपसे जो कल से जो करेंटे फि से आठ जो है इसमें कौबर होगा जो आपके टेस्ट में उसका भी मौक टेस्ट रहेगा और यह स्टेटिक्स पार्ट जो है जो सबसे बड़ा पार्ट है अगर छोटे एक्जाम देने जा रहे हैं तो यह पार्ट काफी जादा महत्तपूर्ण हो जाता है इस पार्ट से यह तो रहे गई साथी साथ मेरे ही वेब साइट में इसके पीडिया फाई दूसरे तरह से रहेंगे जिसका भर पूर करके याद करने में यूज कर सकें साथी साथ उसके उपर टेस्ट देके आप उसे हंडेड परसें संपूर्ता दे सकें अब इसके लिए जो है मैं यही बोल कि आज के इसको समाप्त करना चाहता हूं कल से जो है नए रूप में current affairs होगा जो exam में number की guarantee देगा तो कहने का मतलब है आप जो सब मुझसे जुड़े हुए है सबको मैं बहुत बहुत धन्यवाद देते हुए मैं बोलूँगा कि मेरे को आप बस इसलिए सब इस तरह से support करो कि आपका जो नजरिया है आप जो current affairs इसलिए आप पड़ते हो कि current affairs में आपको maximum marks मिले और वुस guarantee जो है अभी जो नए तरीके मैं दिखा रहा हूं उससे आपको हो जाए आपने समय दिया इसलिए आप सभी को मेरा बहुत बहुत धन्यवाद और साती साथ आप लोगों ने जो प्यार दिया है जिस तरह की comments करते हैं उससे मैं बहुत ही जादा प्रभावित हूँ इसके लि